हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Residential Status के चैप्टर में जो बची हुई कैटेगरीज हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। इससे पहली वीडियो में हमने Residential Status के में इंडिविजुअल का Residential Status कैसे फाइंड आउट करते हैं ये पढ़ा था। तो सबसे पहले एक बार हम देख लेते हैं कि जो इंडिविजुअल है उसका स्टेटस हमने कैसे फाइंड आउट किया था। इंडिविजुअल का स्टेटस हमने under section 6 sub section 1 में फाइंड आउट किया था। एक इंडिविजुअल को तीन तरह का स्टेटस असाइन हो सकता है, ordinary resident, not ordinary resident and non resident. Ordinary resident वो होता है जो सेक्शन 6(1 और 6(6 की चारों कंडीशंस को पूरा करता है। नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट वो होता है जो 6(1 की कंडीशंस तो पूरी करता है पर सेक्शन 6(6 की कंडीशंस पूरी नहीं करता। और नॉन रेजिडेंट वो होता है जो सेक्शन 6(1 की कोई भी कंडीशन पूरी नहीं करता। इसके केस में फिर हमें आगे 6(6 की कंडीशंस को चेक करने की ज़रूरत ही नहीं होती। अब हम देखेंगे कि ये सारी कंडीशंस क्या होती हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि बेसिक कंडीशंस के बारे में कि 6(1 के अंतर्गत दो कंडीशंस हैं, 6(1)A और 6(1)B। किसी भी रेजिडेंट को अपने आप, किसी भी व्यक्ति को अपने आप को ऑर्डिनरी रेजिडेंट प्रूव करने के लिए 6(1 की कंडीशंस जो दोनों हैं उनमें से कोई एक कंडीशन पूरी करनी होती है। 6(1)A के according he must be in India for 182 days और मोर इन रेलेवेंट प्रीवियस ईयर, यानी कि संबंधित गत वर्ष जो कि 2019 और 20 है उसमें कोई भी व्यक्ति यदि भारत के अंदर 182 दिन या उससे ज़्यादा रहता है तो हम ये मानेंगे कि वो 6(1 की कंडीशंस को पूरी कर रहा है। 6(1 में बी में क्या था, अगर वो 182 दिन भारत में नहीं रहता संबंधित गत वर्ष में तो he must be in India in relevant previous year for 60 days और more plus 365 days और more in 4 previous year preceding the relevant previous year. यानी कि अगर वो 2019 और 20 जो कि रेलेवेंट प्रीवियस ईयर है उसमें 182 दिन भारत में नहीं रहता तो हम उसके 60 दिन चेक करेंगे, 60 डेज। लेकिन इन 60 डेज के साथ हम रेलेवेंट प्रीवियस ईयर से इमीडिएटली पहले के 4 इयर्स में उसके 365 डेज और मोर भी चेक करेंगे। यानी कि यहाँ पर हमें दो बातें देखनी है, एक तो 2019 और 20 के दौरान उसके 60 दिन या उससे ज़्यादा बनने चाहिए, प्लस 2019-20 से पहले के इमीडिएटली पहले के 4 इयर्स में उसका 365 डेज का स्टे भी बनना चाहिए, तब हम कहेंगे कि वो 6(1)B की कंडीशन पूरी करता है। यहाँ पर एक बात ध्यान रखने की है कि कुछ केसेस में 6(1)B में भी 60 डेज नहीं देखने, हमें 182 डेज ही देखने हैं। वो क्या हैं? वो दो कंडीशंस हैं। एक तो जब कोई व्यक्ति भारत से बाहर नौकरी करने, फॉरेन शिप पर नौकरी करने के लिए जा रहा हो, एम्प्लॉयमेंट पर्पस के लिए जा रहा हो, तब हम 60 डेज़ की जगह पर 182 डेज़ देखेंगे। दूसरा, अगर भारत से बाहर यानी कि कोई विदेशी व्यक्ति जो कि इंडियन ओरिजिन का है, जो रहता बाहर है परंतु इंडिया घूमने फिरने के इरादे से आता है, उस केस में भी हम उसका स्टे 60 डेज़ का ना देख करके 182 डेज़ का ही देखेंगे। बाकी सभी केसेस में हम 60 डेज़ कंसीडर कर सकते हैं। तो यदि कोई व्यक्ति सिक्स वन ए या सिक्स वन बी में से कोई भी एक कंडीशन पूरी कर देता है, फिर हम उसकी एडिशनल कंडीशंस चेक करेंगे सिक्स सिक्स के अंतर्गत। सिक्स सिक्स के अंतर्गत भी दो कंडीशंस हैं, six six A and six six B. यहाँ पर एक व्यक्ति को रेजिडेंट प्रूव करने के लिए इन दोनों कंडीशंस का पूरा होना जरूरी है। सिक्स सिक्स के under he must be resident for two out of ten previous year preceding the relevant previous year, यानी कि जो रेलेवेंट प्रीवियस ईयर है 2019 और 20, उससे पहले के 10 में से 2 सालों के लिए वो व्यक्ति रेजिडेंट होना चाहिए। जब हम यहाँ पर रेजिडेंट या निवासी शब्द का प्रयोग करते हैं तो इसका मतलब ये है कि हमें वापस सिक्स वन ए और सिक्स वन बी चेक करनी पड़ेगी 10 में से 2 सालों के लिए। सिक्स सिक्स बी के अंतर्गत he must be in India for seven thirty days और more in seven previous year preceding the relevant previous year, यानी कि संबंधित गत वर्ष जो कि 2019 और 20 है उससे इमीडिएटली पहले के 7 गत वर्षों में से 730 दिन या उससे ज़्यादा वो भारत में रहा हो। तो अगर कोई व्यक्ति इन दोनों कंडीशंस को भी पूरा कर देता है प्लस सिक्स वन ए और बी में से कोई एक पूरी कर देता है तो हम कहेंगे कि वो रेजिडेंट है। नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट कौन होगा? जो सिक्स वन की कंडीशन तो पूरी करेगा, यानी कि बेसिक कंडीशंस में से तो दोनों में से वो एक पूरी करेगा, परंतु जो एडिशनल कंडीशंस हैं सिक्स सिक्स की वो पूरी नहीं करेगा, तो हम कहेंगे कि वो नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट है। और अगर कोई व्यक्ति मान लीजिए बेसिक कंडीशन ही पूरी नहीं करता, सिक्स वन की ही पूरी नहीं करता, तो वो क्या कहलाएगा? नॉन रेजिडेंट, दैट इज अनिवासी। ये मैंने सिर्फ आपको पिछले लेक्चर का ब्रीफ दिया था कि एक बार याद आ जाए। नेक्स्ट है HUF/FIRM/AOP, जिसको हम अंडर सेक्शन सिक्स टू में पढ़ेंगे। जो HUF/FIRM/AOP और BOI है, ये रेजिडेंट कब होंगी? जब when the control and management of affairs of all of these is wholly or partly situated in India during the relevant previous year, then all of these are treated as resident in India. तो यानी कि यहाँ पर हमें क्या चीज़ समझनी है कि रेलेवेंट प्रीवियस ईयर के अंतर्गत यदि इन सब का प्रबंध एवं नियंत्रण भारत में है, चाहे वो आंशिक रूप से ही क्यों ना हो, तो हम कहेंगे कि ये रेजिडेंट है। अब बात आती है कि प्रबंध एवं नियंत्रण का मतलब क्या है। प्रबंध एवं नियंत्रण का बेसिक मतलब तो ये है कि जो भी कंट्रोलिंग एंड डायरेक्टिव पावर है वो इंडिया में होनी चाहिए, यानी कि नियंत्रण करने वाले व्यक्ति, जो दिशा निर्देश देने वाले व्यक्ति हैं, वो इंडिया में रहते हुए डिसीजन लें। एक्चुअल कंट्रोल इंडिया में होना चाहिए, सिर्फ मैनेज मतलब दिखावा ही नहीं होना चाहिए। एक्चुअली में जो भी एक्टिविटीज़ है वो इंडिया में रहकर परफॉर्म हो। Moreover day to day affairs की बात नहीं होती कि day to day affairs India में हो रहे हैं, जो मेजर डिसीजंस हैं बिजनेस को लेकर वो सारे इंडिया में रह, रहते हुए होने चाहिए। अगर वो सब कुछ इंडिया में रहते हुए होंगे तो हम कहेंगे कि ये रेजिडेंट है। इंडिया में रहने का मतलब है कि जो भी इनकी कंट्रोलिंग अथॉरिटीज़ हैं वो इंडिया में रहते हुए डिसीजन लेंगे तो ये सारे रेजिडेंट कहलाएँगे। नेक्स्ट आता है नॉन रेजिडेंट। अब इन सभी के केस में यदि इनका कंट्रोल एंड मैनेजमेंट पूरी तरह से इंडिया से बाहर होगा तो हम कहेंगे कि HUF, firm, association of person और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स ये सारे के सारे नॉन रेजिडेंट है। अब यहाँ पर एक बात ध्यान देने की है, जैसे कि हमने इंडिविजुअल में देखा कि उसको तीन स्टेटस असाइन थे, ordinary resident, not ordinary resident and non resident. तो जो HUF, FIRM, AOP और BOI हैं, इनमें हमने रेजिडेंट एंड नॉन रेजिडेंट तो पढ़ लिया। तो अब not ordinary resident किस किस को मिल सकता है? सिर्फ HUF को। इन चारों में से सिर्फ हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली ही not ordinary resident का स्टेटस क्लेम कर सकती है। वो भी कैसे, हम वो देखेंगे। एक HUF not ordinary resident हो सकती है, बट कब? If the कर्ता और manager of resident HUF satisfies both additional condition given under section 66 in his individual capacity, then HUF is said to be an ordinary resident, otherwise not ordinary resident. क्या मतलब है इसका कि यदि कर्ता अपनी व्यक्तिगत क्षमताओं में सेक्शन 66 की अतिरिक्त शर्तों को पूरा नहीं करता तो हम कहेंगे कि HUF भी not ordinary resident है। लेकिन अगर वो सेक्शन 66 की जो कंडीशंस आज हमने इंडिविजुअल में रिवाइज की हैं, अगर वो उनको पूरे कर देता है तो HUF भी रेजिडेंट कहलाएगी। नेक्स्ट है Company. Company के केस में रेजिडेंट Company कब होगी? कोई भी भारतीय Company रेजिडेंट Company होगी, कोई भी कंडीशन देखने की जरूरत नहीं है। एक नॉन इंडियन Company यानी कि अगर कोई विदेशी Company है तो वो कब रेजिडेंट मानी जाएगी इंडिया में? जब इसका place of effective management India में होगा। अब प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट का मतलब क्या है कि Company को चलाने से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट डिसीजंस हैं, बिजनेस से जितने भी रिलेटेड इंपॉर्टेंट डिसीजंस हैं, वो सारे के सारे पूरी तरह से इंडिया में रहते हुए लेने हैं, तब हम कहेंगे कि वो Company रेजिडेंट है। अदरवाइज अगर Company का जो इफेक्टिव मैनेजमेंट है वो पूरी तरह से इंडिया से बाहर है तो हम कहेंगे कि वो नॉन रेजिडेंट है। नेक्स्ट है every other person. Every other person के केस में भी सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि यदि इनका कंट्रोल एंड मैनेजमेंट पूरी तरह से या आंशिक रूप से इंडिया से बाहर है तो ये सारे रेजिडेंट हैं, सॉरी इंडिया से अंदर है तो ये सारे रेजिडेंट हैं। यानी कि अगर इनका control and management within India हो रहा है तो रेजिडेंट है, और अगर पूरी तरह से इंडिया से बाहर है तो नॉन रेजिडेंट है।
तो अब हम एक बार इसको ब्रीफ में समझते हैं। सबसे पहले इंडिविजुअल को ही लेते हैं हम। इंडिविजुअल को कौन कौन सा स्टेटस मिल सकता है? Ordinary resident, not ordinary resident and non resident. कब कब मिलेगा ये मैंने आपको आज भी रिवाइज कराया है और पिछली वीडियो जिसमें मैंने विद एग्जाम्पल ये सारी चीज़ें समझाई हैं उसका लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेस्ट कर दूंगी, आप वहां से उसको भी देख सकते हैं। नेक्स्ट है HUF FIRM, AOP और BOI। इसमें से जो HUF है उसको तीनों तरह का स्टेटस मिल सकता है, साधारण निवासी, असाधारण निवासी और अनिवासी। परंतु जो बाकी के तीन थे, FIRM, AOP और BOI, ये सिर्फ या तो ऑर्डिनरी रेजिडेंट होंगे या नॉन रेजिडेंट होंगे, इनको NOR का स्टेटस नहीं मिल सकता। बाकी के जो बची हुई दो कैटेगरीज हैं, that is company and any other person, वो भी जो दोनों के दोनों हैं या वो ऑर्डिनरी रेजिडेंट होंगे या फिर नॉन रेजिडेंट होंगे, इनको भी नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट का स्टेटस नहीं मिल सकता। यानी कि सारी जो पर्सन की कैटेगरीज थी उसमें से सिर्फ इंडिविजुअल और HUF को ही जो नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट का स्टेटस है वो मिल सकता है, बाकी किसी को भी नहीं मिल सकता। बाकी सब या तो ऑर्डिनरी रेजिडेंट होंगे या फिर नॉन रेजिडेंट होंगे। मेरे ख्याल से ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया होगा। Thank you.